कोरोना संकट जिसने दुनिया की हर खुशी, हर तरह के व्यापार को, हर रोजमर्रा की जिंदगी को बिल्कुल पलट कर रख दिया। इसके असर ने हर छोटे से छोटे और बड़े से बड़े क्षेत्र की रूपरेखा को सुनसान सा कर दिया है। हर गली मोहल्ला आज सुनसान है। ईद का त्यौहार भी नज़दीक है, लेकिन पिछले साल तक जहां बाजारों में ईद का त्यौहार नज़दीक आते ही रौनक दिखने लगती थी, तो वहीं आज चारों ओर सन्नाटा पसरा पड़ा है। ऐसी कुछ तस्वीर से रूबरू कराने के लिए आपको लिए चलते हैं उत्तर प्रदेश के आगरा में, जहां कई बाजारों में हमेशा रहने वाली रौनक इस बार नदारद है। राजा मंडी बाजार, सिंधी बाजार और शाहगंज बाजार बिल्कुल सूने पड़े हैं। यहाँ गिने चुने लोग या तो अपनी दुकान की सफाई कर रहे हैं या बाजार का मुआयना कर रहे हैं। आगरा के राजा मंडी बाजार में करीब 200 से 250 दुकानें हैं। शाहगंज बाजार में करीब 415 दुकानें हैं और सिंधी बाजार में 700 से 800 दुकानें हैं। और यहाँ त्योहारों के वक्त जो भीड़ हुआ करती थी, काफ़ी चहल पहल हुआ करती थी, वो आज नहीं नजर आ रही है। इन बाजारों में फिलहाल कोई एसोसिएशन नहीं है, लेकिन कुछ चुनिंदा लोग बाजार की बागडोर संभाले हुए हैं। बहरहाल आगरा के सभी बाजारों में भीड़ हुआ करती थी। आम दिनों में भी इस बाजार में काफी चहल पहल हुआ करती थी, जो इस महामारी के समय में बिल्कुल नामुमकिन है। 25 मई को पूरे देश में ईद का त्यौहार मनाया जाएगा, लेकिन इस साल corona virus के कारण बाजार ईद पर सूना है।
पूरे देश में इस वक्त लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। वहीं 25 तारीख को देश भर में जो है ईद का त्यौहार मनाया जाएगा और मैं इस वक्त आगरा की कुछ एक मार्केट में मौजूद हूँ, सिंधी मार्केट में। और ये मार्केट वो मार्केट है जहाँ पर अमूमन रोज़ाना जो है यहाँ पर पूरी दुकानें जो हैं खुला करती थी और साथ ही हज़ारों की तादाद में यहाँ पर लोग आया करते थे। लेकिन आज की स्थिति अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर पूरा रोड जो है सन्नाटा पड़ा हुआ है। गिने चुने लोग हैं जो कि अपनी दुकानों में सफाई कर रहे हैं और इस वक्त जो हालात हैं इस मार्केट के वो बहुत ज़्यादा ही ख़राब है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये सारी की सारी दुकानें, करीबन इस सिंधी मार्केट में करीबन 800 दुकानें हैं जो कि रिटेल, होलसेल, ट्रेड सभी मिलाकर छोटी बड़ी कपड़ों की, जूतों की, घड़ी और अन्य एसेसरी जो भी हैं उनकी दुकानें मिलाकर करीबन 800 दुकानें जो हैं यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन आज की डेट में स्थिति जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर ख़राब है। 2 दिन बाद त्यौहार है, लेकिन जहाँ पर ये मार्केट रात भर खुला करती थी, आज वही मार्केट में सन्नाटा पसरा हुआ है। यहाँ की जो एसोसिएशन के जो लोग हैं उनका कहना है कि फ़िलहाल जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा है और करोड़ों का इस मार्केट को नुकसान हुआ है। मोहम्मद शोएब, IANS TV, Agra.